नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन इंस्टीट्यूट Nishant ज्ञान के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। मैं नितिन उपाध्याय आप सभी साथियों का स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं आज के अपने इस वीडियो में। मित्रों, आप सभी के सामने मैंने जो है आज का वीडियो जो लिया है, निश्चित तौर पे आप सभी के मन में ढेर सारे सवाल थे, जो सवाल प्रतिदिन आपको अखबारों के झरोखों से देखने को मिलते हैं। निश्चित तौर पे आप इन खबरों से जो है कभी-कभी विचलित होते होंगे और कभी-कभी इन खबरों को देख करके आपके मन में सकारात्मकता का भाव निकलता होगा कि हम जो कर रहे हैं निश्चित तौर पे सही कर रहे हैं। आने वाला समय तय करेगा आप सही कर रहे हैं या गलत तय कर रहे हैं। निश्चित तौर पे अखबारों में जितने भी खबर और जितने भी सूचनाएं चल रही हैं उन सभी को लेकर के मैं आपके सामने एक विस्तृत सा वीडियो बना रहा हूं। विस्तृत नहीं, ज़्यादा से ज़्यादा दस बारह मिनट का वीडियो होगा। उसमें पहली बात तो मैं ये बता रहा हूं कि अगर जिस भी बच्चे को मेरी बातें सुननी हो तभी जो जा करके पूरी वीडियोज को देखिएगा। पूरी वीडियो को देखने के बाद ये मत कहिएगा आप पढ़ाई से रिलेटेड वीडियो नहीं देते हैं, बस केवल राजनीति करते हैं। कृपया ऐसे बच्चे जो है अभी फिलहाल वीडियो छोड़ दें, क्योंकि आप सभी लोग थंबनेल पर देख चुके हैं किस मुद्दे पर मैं बात करने वाला हूं। हमारे जो अपने साथी हैं जिन्हें लगता है कि मैं उनके भविष्य के लिए, हित के लिए काम कर रहा हूं, वही जो है इस वीडियो को देखें। बाद में मुझे जो है अनाप शनाप सुनना थोड़ा सा ऑड लगता है। चलिए मित्रों, बात करते हैं आज की जो खबर है आपके सामने निकल करके यही आई थी कि निकाय चुनाव के बाद होगा शिक्षा सेवा चयन आयोग का गठन। क्या यह बात कहां तक सत्य है, कहां तक गलत है, मैं इस पे बता दूं। मित्रों, आप सभी लोग जानते हैं कि मैंने पहले भी आपको बताया था कि जो भी मैं बताया था निश्चित तौर पे हो सकता है कि सरस्वती का वास रहा हो उस समय, ठीक है। मैंने जो चीज़ें पहले से सोच करके आपके लिए रखा है कि ऐसे ऐसे आपको टारगेट सेट करना है और ऐसे ऐसे आपको काम करना है, निश्चित तौर पे ईश्वर वो सुन रहे हैं और उसी क्राइटेरिया में काम होता दिखाई दे रहा है। मैंने कहा था निकाय चुनाव, निकाय चुनाव तक कुछ नहीं होगा, उसके बाद ही शिक्षा सेवा चयन आयोग का गठन होगा। निश्चित तौर पर आज आपने अखबारों में देख लिया कि शिक्षा सेवा चयन आयोग का गठन तेरह मई की आचार संहिता खत्म होने के बाद इस पर काम शुरू होगा। काम शुरू होने का मतलब तेरह से पंद्रह, पंद्रह दिन इसमें ऐड कर लीजिए, अट्ठाईस, अट्ठाईस तक कुछ नहीं होने वाला है। जून महीने में या जुलाई महीने में आपको कहीं ना कहीं जुलाई के प्रथम सप्ताह, जुलाई के द्वितीय सप्ताह में आपको शिक्षा सेवा चयन आयोग की पूर्णतः गठन और शिक्षा सेवा चयन आयोग आगे करने क्या वाला है, इसको लेकर के आप एक कैलेंडर के रूप में देख सकते हैं कि शिक्षा सेवा चयन, निश्चित तौर पे इस बात को ध्यान रखिएगा, अब की बार जो शिक्षा सेवा चयन आयोग का गठन होगा आपको एक कैलेंडर दिखाई देगा कि यह क-, मतलब आयोग क्या क्या काम करने वाला है, आगे क्या क्या करने वाला है, ठीक है। तो शिक्षा सेवा चयन आयोग का गठन जुलाई के प्रथम सप्ताह तक आप निश्चित तौर पे देख सकते हैं और आपके सामने होगा शिक्षा सेवा आयोग, और इसी से जो है बेसिक से लेकर के हायर लेवल तक सभी शिक्षक भर्ती संपादित की जाएगी। आप सभी लोग इससे अवगत हैं, ठीक है। जो चीजें मैंने कहा था शायद वो चीजें धीरे-धीरे सही हो रही हैं और आप सभी लोग जानते हैं हवा में ऐसे ही बात नहीं करता हूं। अब कुछ लोग कहेंगे भैया आपका कहां से पकड़ है, मित्रों कहीं से पकड़ नहीं है। अगर इस बात को आप कहते हैं कहां से पकड़ है, कहां से खबर लाते हैं, आपके बीच का हूं, आपका साथी हूं, आपका भाई हूं, बस इतना ही जानिए, ठीक है। आगे बात करता हूं मित्रों, क्या डाइट में अब बीएड के कोर्सेज चलेंगे? सबसे बड़ी बात, क्या डीएलएड का भविष्य पूरी तरीके से बर्बाद हो गया? आप डाइट में डीएलएड ही बीएड कोर्सेज ही चलेंगे?
तो मित्रों ये बुलंदशहर डाइट की न्यूज थी, ठीक है। किस डाइट की न्यूज थी? बुलंदशहर डाइट की ये न्यूज थी। मैं न्यूज की कटिंग नहीं लगा रहा हूं क्योंकि आप सभी लोग इतने ज़्यादा जानकार हैं कि न्यूज तो आपने 100% देखा होगा कि बुलंदशहर में जो है, बुलंदशहर जो डाइट है उसमें जो है डीएलएड की हालत इतनी खराब है, मात्र 90 बच्चे हैं और इस वजह से उसमें इस बार जो है 50 सीट देने की कवायद चल रही है बीएड को लेकर के। डाइट के अस्तित्व को बचाने के लिए बीएड के कोर्सेज को वहां पर कराया जाएगा। यह बात कहां तक सही है, कहां तक गलत है, तो मैं कहूं कि फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चांस है कि वहां पर मतलब सभी डाइटों में ऐसा नहीं होने वाला है, ना ही कोई फुल प्रूफ प्लान किया गया है कि अब बीएड को डाइट में शामिल करा, कराया जाएगा या बीएड के कोर्सेज को डाइट में चलाया जाएगा। फुल प्रूफ प्लान नहीं है, बस एक कहीं ना कहीं डाइट के बुलंदशहर डाइट, खास बुलंदशहर डाइट के वर्चस्व को बचाने के लिए डाइट की मतलब कि मरे ना वह डाइट, इस तरीके से वहां पे एक कवायद शुरू की गई है। यह कहां तक सही होती है या भविष्य के गर्त में है, ए, इत, मतलब इतने जल्दी डीएलएड पूरी तरीके से धरोशाई धराशायी नहीं होने वाला है, ठीक है। तो आप इस बात की टेंशन मत लीजिए कि सड़सठ के सड़सठों डाइट बंद करके अब वहां पे बीएड के कोर्सेज चलाए जाएंगे। ये पूरी तरीके से अफवाह वाली खबर है और अगर आप ऐसा सोच रहे हैं तो आप गलत सोच रहे हैं, ठीक है। चलिए मित्रों आगे बात करते हैं, क्या डीएलएड इस बार नहीं होगा? सबसे बड़ी बात है 2023 में डीएलएड का इंतजार करने वाले कुछ बच्चे हैं। देखिए जब तक फैसला नहीं आ जाता है बीएड और वर्सेज बीटीसी पर, तब तक तो असमंजस रहेगा कि भाई हम बीटीसी करें या बीएड करें, ठीक है, तब तक आप, आपके मन में असमंजस रहेगा। लेकिन जैसे ही आप, कुछ लोग ऐसे होते हैं, कुछ लोगों का टारगेट पहले से फिक्स होता है, भैया हमको डीएलएड करना, हमको प्राइमरी में टीचर बनना और बाकी किसी से कोई मतलब नहीं, उनका टारगेट फिक्स होता है। तो अभी भी कुछ लोग, ध्यान रखिएगा, अभी भी ऐसे कुछ लोग हैं जो डीएलएड का इंतजार कर रहे हैं। हमारे पास ढेर सारे मैसेज आते हैं, भैया डीएलएड कब तक आएगा 23 वाला। तो मित्रों क्या डीएलएड इस बार होगा? तो मैं कह दूं डीएलएड hundred percent, ninety five percent उम्मीद है कि इस बार भी होगा। 100% तो कुछ नहीं होता है, 95% हम कह सकते हैं इस बार भी डीएलएड होगा। और डीएलएड के एडमिशंस और प्रवेश प्रक्रिया जून महीने से प्रारंभ होने की पूरी पूरी संभावनाएं हैं, ठीक है, जून माह से प्रारंभ होने की संभावनाएं हैं, टेंशन मत लीजिए जो 2023 वाले हैं। डीएलएड वालों का भविष्य खतरे में है। सबसे बड़ी बात, काफी बच्चे जो है हतोत्साहित हो जाते हैं, वो कहते हैं कि भैया हमने डीएलएड, डीएलएड में एडमिशन लेके बहुत बड़ी गलती कर दी, फोर्थ सेमेस्टर का पेपर होने वाला है बीएड वालों का और हम बर्बाद हो रहे हैं। मित्रों आप इतना यकीन मानिए कि आपने गलती कुछ नहीं किया है, आप बहुत बड़ा तीर मारे हो, इस बात को ध्यान रखिएगा। हमारी बातें शायद आपको लग रही हो कि हवा में बोल रहा है क्योंकि ये डीएलएड की वजह से आगे गया है, तो हवा में बातें डीएलएड को प्रलोभन देने के लिए, आप डीएलएड को अपने पक्ष में खींचने के लिए बोल रहा है। निश्चित तौर पे मैं कभी भी हवा में बातें नहीं करता हूं। आपका भाई, आपका मार्गदर्शक होने के कारण, आपका आत्मीय संबंध हमसे होने के कारण कभी भी मैं झूठ बोल ही नहीं सकता हूं। और कभी भी अहित की बातें और बिजनेस के पर्पज, बिजनेस में रखा क्या है यार, मैं बिल्कुल 100% बता रहा हूं कि अगर आपने डीएलएड किया है और इस उद्देश्य से किया है कि आपको सरकारी नौकरी लेनी है, तो आपने सौ टका एकदम 100% सही किया है, इसमें आपने कोई गलती नहीं किया है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखिएगा। और वैकेंसी वगैरह की बातें अलग होती है, ठीक है, लेकिन आपके दिमाग के अंदर ये बिल्कुल भी नहीं चल रहा होगा कि यार बीएड वर्सेज बीटीसी का फैसला कब तक आएगा।
आप ईमानदारी से अपनी पढ़ाई करो, चाहे बीएड अंदर होता चाहे बीएड बाहर होता, कोई मतलब नहीं। अगर ईमानदारी से आप पढ़ाई करते हो तो प्राथमिक में एक सीट आपकी पक्की है, लिख के ले लो, कोई नहीं आपको रोक सकता है। आप एकेडमिक अगर चल मतलब एकेडमिक इतने जल्दी नहीं हटने वाला है, एकेडमिक में आप मजबूत हैं, आप यूपी टेट में मजबूत रहेंगे, आप ctet में मजबूत रहेंगे, आप सुपर टेट में भी मजबूत रहेंगे। अब कुछ लोग कहेंगे भैया बीएड वाले तेज होते हैं पढ़ने में, काहे तेज होते हैं बीएड वाले पढ़ने में भाई? अगर सुपर टेट की परीक्षा हो रही है, सुपर टेट के 100% जितने भी सिलेबस है आपके डीएलएड से आता है, तो तेज तो आप होने चाहिए। और तेज वो गलती से कैसे हो जाता है? क्योंकि आप पढ़ाई नहीं करते हो उतना ज़्यादा। तो अगर आपने डीएलएड को ही बहुत इत्मीनान से, मेहनत से और जो तमाम सारे जीएस वगैरह के क्वेश्चंस होते हैं आपने किया है, तो आपकी एक सीट पक्की और आप बहुत अच्छा कर रहे हैं। डीएलएड कोर्सेज क्या बंद हो जाएंगे? सबसे बड़ी बात, क्या बंद हो जाएंगे? मित्रों मैं कहता हूं एक परसेंट चांस है कि डीएलएड कोर्स अगली बार से बंद हो जाए 2024 से। लेकिन क्या जो डीएलएड किया है वो खत्म हो जाएगा? 100% कभी नहीं खत्म होगा। 2023 के बाद, 2030 के बाद, 2030 के बाद चार वर्षीय बीएड 100% चलने वाला है नई शिक्षा नीति के तहत। 100% 2030 के बाद नई शिक्षा नीति के तहत चार वर्षीय बीएड चलेगा। क्या इसके पहले जो कोर्सेज दो वर्षीय बीएड, एक वर्षीय बीएड, दो वर्षीय डीएलएड, दो वर्षीय डीएड, दो वर्षीय डाइट, दो वर्षीय जेबीटी, बीएसटीसी जो कार्यक्रम पूरे भारत में चलाए गए हैं, क्या उन कोर्सेज को इनवैलिड कर दिया जाएगा? नहीं इनवैलिड किया जाएगा। आप सभी लोग जानते हैं 2015 तक बीएड जो है एक वर्ष का होता था, 2015 के बाद बीएड जो है दो वर्ष का होने लगा। क्या एक वर्ष वाला बच्चा आज इनवैलिड हो चुका है? नहीं, इनवैलिड नहीं हुआ है। वह भी आज टीजीटी दे रहा है, पीजीटी दे रहा है। टेंशन ना लीजिए इस बात को, ठीक। बीएड वर्सेस बीटीसी विवाद, सबसे बड़ी बात यही होती है, लोग हम हमारा प्रोपे मतलब आप क्या आपने अपने पॉइंट ऑफ व्यू से बताइए क्या होने वाला है। मित्रों मैं अपनी पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ भी नहीं बोल सकता हूं, ठीक है। बीएड वर्सेस बीटीसी का जो फैसला आने वाला है निश्चित तौर पे वो माननीय सुप्रीम कोर्ट का फैसला होगा और वह सर्वमान्य होगा, आपको उसे मानना ही पड़ेगा, उसमें आप किंतु परंतु कुछ लगा ही नहीं सकते हैं। जो भी होगा वह आपके हित में होगा, इस बात को ध्यान रखिएगा। चाहे वो डीएलएड का बच्चा हो, चाहे वो बीएड का बच्चा हो, कभी भी सरकार, सरकार क्या कोर्ट है, वो न्यायालय है, कभी भी न्यायालय जो है निश्चित तौर पे जो भी फैसला देगा न्याय हित फैसला होगा, अन्याय नहीं होगा किसी के साथ, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। बीच का रास्ता निकाला जाएगा, मेरा मेरा मानना है बीच का रास्ता निकाला जाएगा, सबको न्याय मिलेगा, सबको समानता मिलेगी, सबको अधिकार मिलेगा, बस टेंशन न लीजिएगा इस बात को। आगे बात करते हैं ctet और यूपी टेट से संभाव आपके प्रश्न। आपके यूपी टेट के प्रश्न है, कुछ बच्चे बच्चियां जो है सेंटर फुल हो चुका है, ctet नहीं भर रहे हैं, क्या भैया आगे मुझे ctet देने का मौका मिलेगा? मैं आपको बता रहा हूं हंड्रेड परसेंट आपको आगे एक बार ctet भी देना है दिसंबर वाला, उसके बाद आपको एक बार यूपी टेट भी देने को मिलेगा 2023 वाला। शिक्षा सेवा चयन आयोग के गठन होने के बाद इसका पहला काम जानते हैं क्या होगा? इसका पहला काम होगा जो मुझे लगता है, इसका पहला काम होगा जो 5000 टीजीटी पीजीटी की विज्ञप्ति 2021 में निकाली गई थी, दो हज़ार, हाँ, इक्कीस के बाद निकाली गई थी, सत्रह हज़ार के बाद पाँच हज़ार वैकेंसी आई थी, उसकी परीक्षा नहीं हो पाई अभी तक, उसकी परीक्षा ही करवाएगा, टीजीटी पीजीटी की परीक्षा होगी, मुझे लगता है ऐसा।
इसकी पहले परीक्षाएं करवाएगा, उसके बाद आपका यूपी टेट कराया जाएगा। और ये पूरे कार्यक्रम जारी कर दिए जाएंगे कि ऐसा ऐसा आगे होने वाला है, एक कार्यक्रम जारी कर दिए जाएंगे। तो आपको टेंशन नहीं लेनी है। आपके यूपी टेट भी सितंबर तक होगा, ठीक है, सितंबर तक, और आपका ctet तो दिसंबर में होने ही वाला है। ये सितंबर में यूपी टेट आने की संभावना है। परीक्षा एक कब तक होगी आप सभी लोग जानते हैं, कोई परीक्षा तीन महीने के अंदर होती है, तो वही दिसंबर मान के चलो, ठीक है, दिसंबर नवंबर के लास्ट और दिसंबर मान के चलो कि आपका एग्जाम अगर सितंबर तक विज्ञापन आता है तो दिसंबर तक मान के चलो आपका जो है यूपी टेट भी होगा और दिसंबर तक ctet भी होगा, टेंशन ना लीजिएगा। अब कुछ लोग कहेंगे भैया अगर दोनों परीक्षा टकरा जाते हैं तब क्या करेंगे? भाई किसी एक को दे देना, ठीक है। वैसे अगर आपकी दोनों परीक्षाएं टकरा जाती है तो आपके लिए सर्वमान्य तो यूपी टेट ही होगा, क्योंकि आप उत्तर प्रदेश के हैं और उत्तर प्रदेश में अगर आप हैं तो यूपी टेट पास होना अनिवार्य होना चाहिए। अभी फिलहाल ctet को वैलिड किया गया है उत्तर प्रदेश में, ctet का बच्चा उत्तर प्रदेश की शिक्षक भर्तियों में पार्टिसिपेट कर जाता है। लेकिन आप अगर यूपी यूपी से हैं और उत्तर प्रदेश के शिक्षक बनने की तैयारी कर रहे हैं तो निश्चित तौर पे आपको अगर फैसला लेना हो कि ctet और यूपी टेट में किसको हम परीक्षा देने के लिए दें तो यूपी टेट को ही आपको वरीयता देनी चाहिए। बाकी आपकी इच्छा, क्योंकि आप समझदार हैं, ठीक है। ऐसे सवाल आपके थे। और सबसे बड़ा सवाल ctet के प्रथम सेमेस्टर में मैंने जो है ctet दिया था और मैं पास हो गया हूँ, तो क्या मुझे फिर से फॉर्म डालना चाहिए? मित्रों मैं बता दूं, ctet ने यह स्पष्ट किया था, पहली बार ctet ने स्पष्ट किया था कि प्रथम सेमेस्टर या प्रथम वर्ष में आज ही के दिन एडमिशन लेने वाला बच्चा ctet दे सकता है और वह ctet पास होता है तो ctet वैलिड होगा कि नहीं होगा। मेरी बात को ध्यान से सुनिएगा, ctet वैलिड होगा कि नहीं वैलिड होगा यह शिक्षक भर्ती कराने वाली एजेंसी और शिक्षक भर्ती कराने वाली संस्था तय करेगी। अर्थात पहले सेमेस्टर में आपने ctet पास किया है, दूसरे सेमेस्टर में आपने ctet पास किया है, तृतीय सेमेस्टर में आपने ctet पास किया है, यह वैलिड है कि नहीं है? आपका जो सर्टिफिकेट मिला है हंड्रेड परसेंट तो वैलिड है सीबीएसई की तरफ से, ठीक। अगर आपकी शिक्षक भर्ती आती है उसमें यह वैलिड होगा कि नहीं वैलिड होगा, यह उस समय की संस्था तय करेगी जो वह आप, जो आपकी परीक्षा कराएगी शिक्षक भर्ती वाली। अर्थात शिक्षा सेवा चयन आयोग जब आपका प्राइमरी का वैकेंसी देगी तो उस समय तय होगा कि फर्स्ट सेमेस्टर वाला ctet वैलिड होगा कि द्वितीय सेमेस्टर वाला ctet वैलिड होगा कि तृतीय सेमेस्टर वाला ctet वैलिड होगा। लेकिन अभी फिलहाल सीबीएसई ने सबको वैलिड किया है, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। और जो आपकी मार्कशीट मिली इनवैलिड नहीं है, आप प्रथम सेमेस्टर में पास है तो वैलिड है, ठीक है। अब कुछ लोग कहेंगे भैया देना चाहिए, आपकी बार दे देते हैं, तो यह आपके ऊपर है, अगर आप देना चाहते हैं दे दीजिए, लेकिन मुझे लगता है कि आप वैलिड हैं तो वैलिड रहेंगे, कोई दिक्कत इसमें नहीं आने वाली है। हाँ, आपको यूपी टेट जो आगे आने वाला है, यूपी टेट ईमानदारी से दे दीजिएगा, क्योंकि यूपी टेट में अच्छा करना आपके लिए जरूरी हो सकता है। जो भी हो, जो रणनीतियां बन रही है मैं पब्लिकली नहीं कह रहा हूं, लेकिन आपको यूपी टेट में अच्छा करना चाहिए, जो मेरा मानना है। क्योंकि सरकार बाहरी राज्यों को कहीं ना कहीं दरवाजे बंद कर सकती है, ऐसा मुझे लगता है। बाकी आप समझदार हैं, आप यूपी टेट को हल्के में लेकर के, जैसे कुछ लोग सीटेट पास हो जाते हैं तो यूपी टेट को हल्के में लेकर के पेपर देते हैं, हल्के में लेकर के पेपर मत दीजिएगा, सीटेट से ज़्यादा स्कोर करने का प्रयास करिएगा। जैसे हर राज्य में शिक्षक भर्तियां इस समय आ रही हैं, उत्तर प्रदेश में भी शिक्षक भर्ती आने के चांसेज रहेंगे, तो आपको यूपी टेट में अच्छा स्कोर करना जरूरी है। बाकी आप समझदार हैं, आप समझ चुके हैं मैं क्या कर रहा हूँ, ठीक। चलिए, उम्मीद करता हूँ वीडियोज आपको अच्छी लगी हैं। जितने भी इन्फॉर्मेशन मेरे पास थे मैंने आपको अपना भाई, अपना आत्मीय समझ करके शेयर किया। इसमें अगर आपको कुछ भी लगता है मैंने हेर फेर किया आपके साथ, मैं गुमराह कर रहा हूँ आपको, तो उसके लिए मैं माफ़ी भी चाहता हूँ कि कुछ लोग हमें डायरेक्टली बोल देते हैं आप गुमराह करते हो। भाई मेरा ऐसा कभी भी कोई नियत नहीं है कि मैं आपको गुमराह करूँ। और आप सभी लोग जानते हो यार, मैं दिन भर में मात्र एक वीडियो देता हूँ और किसी भी तरीके का कोई मार्केटिंग, कोई एडवर्टाइजमेंट, कोई भी इस तरीके का कोई काम नहीं कर रहा हूँ। हाँ, सी टेट, यूपी टेट के नोट्स वगैरह के लिए जो मैं काम करता हूँ वो मेरा पर्सनल काम होता है। मैं किसी को आ, मतलब कि पकड़ करके खींचता नहीं हूँ, आप हमारे नोट्स लो तभी आप पास हो गए। जिसकी इच्छा होती है वो लेता है। भाई देखिए, हर एक का जो है एक बेसिक नीड्स होता है, उसके लिए हर कोई कार्य करता है। अगर मैं यूपी यूट्यूब पर हूँ तो मेरा भी कुछ बेसिक नीड्स होता है, मेरे भी कुछ सपने होते हैं, उसको साकार करने के लिए भी मुझे भी कुछ करना पड़ता है, ठीक है। तो इससे आपको इससे फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। मैं आपके लिए काम ईमानदारी से कर रहा हूँ, मैं दिल पे हाथ रख के बोल सकता हूँ, हंड्रेड परसेंट बोल सकता हूँ। आप हमारे भाई की तरह हैं, मैं कभी भी आपके साथ अहित नहीं कर सकता हूँ, ठीक है। चलिए, उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी है। आखिरी बात बोल करके वीडियो को समाप्त करूंगा। यही जज्बा रहा तो मुश्किलों का हल भी निकलेगा, जमी बंजर हुई तो क्या वहीं से जल भी निकलेगा। ना हो मायूस न घबराई अंधेरे से मेरे साथी, इन्हीं रातों के दामन से सुनहरा कल भी निकलेगा। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।